प्रदार मंद्री जी, एन आई के साथ बात करने के लिए धन्यवाद, नवस्काल, आपको नवरात्रे की बहुत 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 शुकामना है, और कोछी दिनों में देश राम नौमी का पर्वा मनाएगा, राम नौमी की बहुत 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 शुकामना है, आपको भी मेरा पहला सवाल होगा ये कि आपने कई भाशनों में कहा है कि 2024 आपका लक्ष नहीं है 2047 है तो 2047 तक क्या कुछ होने वाला है और क्या ये चुनाव महज एक फॉर्मालिटी है मैं समयता हूँ कि 2047 को और 2024 दोनों को मिक्सप नहीं करना चीए दो अलग चीजे हैं जब देश आजहादी के पचातर साल अमृत महोसो मना रहा था उसी समय मैं ये विशय सब के सामने रखना शुरू कि आदाथ से एक दो साल पहले और मैं ये कहता भाव कि 2047 देश की आजहदी के सौसाल पोगे स्वाभावी गुरूप से ऐसे जो माइल्स्टोन होते हैं वो एक प्रकार से नया उत्सा भरते हैं नये संकल्प के लिए व्यक्ति को तयार करते हैं और उस हर्थ में मेरा मत था कि एक मोका है रहे हैं पच़तर साल पर हम खड़े हैं कि 100 साल पहुंचेने बाले हैं इस पचीज साल का सरवादी को कैसे करें हर इंस्टिटूशन हर कोई अपना एक लक्ष बढ़ाएं मैं अपना गाव का प्रधान हूं 2047 तक मेरे गाव में इतना तो मैं करूंगा आर भी एक में कारकम मैं भी गया है नवे साल का उनका कप तो मैंने कहा कि दस साल बहुत महत्रोपून है आपके सो साल होंगे इस पर अभी से सोची है तो मेरे मन में ट्वैंटी फुटी सेवन ये भारत की आजादी के सो साल और देश में एक प्रेरना जगनी चाहिए और आ तो एक पार तो भो है दूसरा है ट्वेंटी ट्वेंटी फॉर ये चुनाव का हमारा जो करम है पांच साल का उसके हिसाब से वो आया हुआ करम है और मैं मानता हूं कि चुनाव अल्पूगे तर डिफरेंट फिंग है एक तरफ अस चुनाव में देखते हैं लोग तंत्र मे तर अस चुनाव को हमने लाइट नहीं लेना चाहिए एक बहुत बड़ा महा परवा है और मेरा तो मुझ है कि उस्व उत्सव की रुपे मनाना चाहिए उससे जैसे पॉर्ट्स उसका जब फैस्टिवर होता है पॉर्ट्स के इवेंट होता है वो स्पोर्स्वेंट को से प्रतिस परदा भी जब खेल का मादान होता है तो देखने वाले खेलने वाले स्पोर्ट्समान स्पिरिट का एक एन्वार्मेंट क्रेट होता है जो हमारे संस्कार बन जाते से चुनाव का माहोlles अगर हम उत्स only पलट दे लोकोधा बना दे तो हमारी लगो में डिमोक्रिसी आने वाली पिड्यों के रगों नहीं, भो संउसकार बन जा दिह हैं, और लोक CANTR के लिए भगत आवशख है की लोग CANTR, इस्यौ तोर संविधामत के सिमांों में रहा हूँँ, हमारी रगों में होना सही है हमारे संस्कार में होना सही है और उस अर्थमय में 2024 को देखता हूं यह वास हही है कि हमारा 25 साल का वीजन और उसमें मैंने बहुत काम किया है और यह आज कर रहा हूं ऐसा नहीं है शायद मैं जो गुजरात में था तब इन दिशा में सोचता था अब देखिए 2024 का चुझाओ तो देश के सामदे अफसर है कि एक कॉंग्रेस सरकार का मोडेल और बीजेपी सरकार का मोडेल उनका पांट छे दसक का काम नहीं के लिए बहुत खुला मैदान छोड़ता हूं पांट शेद दसक का काम और मेरा सरफ दस साल का काम अगर कुछ कमिया होगी तो भी हमारी एफर्स में कमी नहीं रही होगी दूसरा मुझे दस साल में दो साल तो कोवीर की लड़ाई में जाना पड़ा और आफ्टर एफेट भी बहुत था फिर भी आज हम कंपरेटिव देश को स्पीड कहो स्केल कहो कि सर्वांगिन विकास की बात करें तो वो कहें सर्व समावेशक विकास की बात कहें तो वो देखें हर पैरामिटर पर आपको कॉंग्रेस के मोडल से एक ऐसा मोडल नजरे आ रहा है कि हां इस रास्ते पर हम चलेंगे इतनी गती से और गती और बढ़ानी है मुझे अगले टम्में गती भी भढ़ानी है और स्केल भी बढ़ाना है तो वो तो मेरा लग्षा ही है दूसरा आप देखेंगे कि जब देश चलाने की देश्वासी जिम्मेबारी देते हैं तो आप सिंगल माइंडेट फोकस होना चाहिए देश देश के लोग दूरभाग्य से पहले की राजनिती कल्चर ने परिवार को कैसे मजबुत बनाना परिवार की जड़ों को कोई उखाड न दे उसी में शक्ती लगाते रहे जब कि मैं देश मजबुत इसी एक लखको लेकर के काम कर रहा हूँ मेरी सरकार पूरी उस लखको लेकर काम रहे है और जब देश मजबुत होता है तो हर को उसका महरब तो कर रहा है इमानदारी से कर रहा है इन चीज़ों का इंपक्ट होता है तो 2024 यह चुनाव है और चुनाव का मजबुत है तो हम तिक अपने ट्रेक रेकोर्ड को लेकर के गए हैं और वे अपने ट्रेक रेकोर्ड को लेकर के आए हैं अब प्रदान मांत्री आपने द आप कहते हैं कि ट्रेलर है, आफकी स्पीचेश कोई और मी तरह काने वाला हूं हुआ इक कजबा होता है कि करने क्या वाले हैं Maudi घुर inspired to finish will to pay tojat BCasına औरन के लिए और मैं नुम्मों के लिए आप अगर हमें बिज़न क्या एक तक किस तरह ये विजन सकसेस्फुल होगा, क्या आपका गेम प्लान है? जब मैं कहता हूँ, कि मेरे मन में बहुत बड़े-बड़े प्लान है, और इसके लिए बहुत बड़े-बड़े प्लान है, किसी को डरने की जरुवत नहीं है, मेरे निरने किसी को डराने के लिए नहीं है, किसी को डबाने के लिए भी नहीं है, मेरे निरने देश के सरमांगिन विकास के लिए है, जन कल्यान के लिए है, देश के युवाओं के एस्पिरेशन को मैं देर करना नहीं चाहता हूँ, मैं समय बगाडना नहीं चाहता हूँ, दूसरी बात है, जादा तर सरकारों का स्वभवा होता है, यह मुझाज में रहते हैं, हमने तो सब कुछ कर लिया, हम तो सब कुछ करते हैं, मैं नहीं मानता हूं, मैंने सब कुछ कर लिया, मैंने जादा से जादा करने का प्रहास किया है, सही दिशा में जाने का प्रहास किया फिर भी बहुत कुछ है जो मुझे अभी भी करना है कि मैं देखता हूँ मेरे देश की कितनी आवश्चता है हर परिवार का सपना वो सपना कैसे पुरा हो यह मेरे दिन में पड़ा हुआ है और इसलिए मैं कहता हूँ जो हुआ है वो ट्रेलर है आपको अच्छा लगा है लेक लेकिन मैं बहुत अधिक करना चाहता हूँ उस अर्थ में मैं उस बात को कहता हूँ दूसरी बात है कि 2047 का जो वीजन का सवार है एक तो मैं लंबे समय तक मुख्यमंत्री रह करके आया हूँ और मैं अनुफव करता था कि बार बार चुनाओ आओ आचार खहीता किसी भी र अच्छे अपसर अबजरवर के नाते जाते थे एलेक्शन ड्यूटी तो चानीस पचास दिन तक वो भार रहते थे तो मुखे चिंता रहते थे कि मैं सरकार केसे चलाओ क्योंकि देश में ऐसे चुनाओ होते ही रहते है और मेरे अबजरवर जाते रहते तो मैं तो फिर मैं अब सचा है कि मैं ही इसको वेक्रशन नहीं माँता हूँ मैं चुनाओ होगा तो उस पिरिए को वेक्रशन के रूप में नहीं लूँगा मैं अबस्वरों को पहले से काम देता हूँ अगली सरकार के लिए ये काम करों तो मैं उस समें भी 100 दिन का प्लान करता था ता ह। अभी रिजल्स भी नहीं हैं और आप सौव दिन का प्लान बना रहे हैं। मैं चुनाव में जानेज दे पहले शुरू किया हैं। और दरशल मैंने कैसे किया। कि मैं पिछले दो साल से 2047 को दिहान में रखे काम करता है। और उसके लिए मैंने देश भर में लोगों के ओपिनियन मागे, सुझाव मागे। शायद 15 लाग से अधिक लोगों के मैंने सुझाव दिये हैं। कि वो आने वाले 25 साल में हिंदुस्तान को कैसे देखता चाहते हैं। और मैंने सभी उनिवर्सिटीज को कॉंटेक्ट किया। मैंने अलगलग NGO को कॉंटेक्ट किया, संगधनों को और 15-20 लाग लोगों कुना इंपूट दिया। फिर मैंने AI की मदर लेकर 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 उसको सब्जगवाई बनाया। इस काफी मेरे टेक्लोग आए टेक्नोलोजी का उख्यों किया। मैंने अर विभाग में अफ्षरोग एक डेडिकेटेड रएग्या। कि भी इस पर काम कीये, कैसे हो सकता है। अगले तॉम के लिए। पचीश साह की लिए। और फिर मैंने खुदीने उनके साथ बेठा प्रिजेंटेशन जीए दो दो डाई डाई गंटे और मेरा विजन के अनुरुक क्या चीजे हैं कौन सी चीजे डुएबल हैं, कौन सी चीजे डुएबल नहीं हैं मैं ऐसा है कि आचार सहिंता चल ड़ी हैं, मैं अभी अगर इस चीजे को बताऊंगा तो साथ को इसको गलत अर्समें ले लेगा तो मैं उसमें फसना नहीं चाहता हूँ लेकिन इसमें कुछ छुपा हुआ नहीं है, मिल ही जाएगा दूसरा मैंने कहा कि मैं चाहता हूँ कि जो मैं डॉक्यमेंट बना रहा हूँ जो मेरा विजन है, लेकिन वो विजन बोदी की बपोती नहीं है, वो 15-20 लाख लोगों के विचारों को उसमें समाहित के प्रकार से इसकी ओनर्जिप देश की है, 15-20 लाख लोग इंपुट द कि जैसे ही चुनाव प्रक्यापुरी हो जाएगे, तुरत वो बेज दिया जाएगा, जो मैं चाहूँगा कि स्टेट उस पर काम करें, इस टेट को क्या लगता है, क्या हो सतता है, क्या उसमें तो सिर्फ BJP स्टेट्स नहीं है, सले में, पुरा देश, ये देश का है, ये ब कि अभी जो हमारे सामने चीतर बना है जो कुछ भी इंपुटाइश का दर मैंने अपने इंपूर दिये उसमें से मुझे तीन हिस्सों में काम करना है एक बीजेपी का जो मैनिफेस्टों आएगा उसमें से करणिये काम तुरंट कैसे ले सकते हैं दूसरा ही जो पचीछ साल का हमारा जो एक खाका बना है जो मेरा अपना विजन है भी तो मैं चाहूंगा कि मुझे और भी उसमें क्रिटिकल इंपूट चाहिए मुझे मैं ऐसा नहीं मानता हो कि सब कुछ मुझे ही समझे और मुझे ही दितका है कोशिस मैंने भारी के मैंने काफी समय लगाया इसमें उस अपने लाइट मेरे फर्स्ट हंड़ेड देज तो इस प्रकार से मैं अगरा डिजाइन बना अपसरो को काम लगा दिया है क्योंकि मैं एक मिन भी घवाना नहीं जाहता हूंगा अब आपको याद होगा थाँ वेट निग बहुत कम लोगों को ध्यान दाता है उस समय मैंने स कि अफ्पित गिन तलाग से मेरे और मट्स पूह्न को मुक्ति देला दी पहले सव दिन में किया वेप यल सेक próxim एटमी में कर दिया बेंकों का मरजर बहुत बड़ा काम था हमने सौ दिन में इतना ही नहीं है पशू का टिका करण ये कोविट के टिका करण के इतनी चंड़ा है मैं देश में पहली बार करीब 15,000 क्रोड रुप्या लगा कर चे है पशू के टिका करण का बड़ अभियान चला रहो और उम्हें करता है मैं बिल्कुल प्रानिंग करके उसको अधार पर आगे कराता हूं मोधी जी आपके एक टर्म कॉइन किया है जो बहुत ही लोगप्रिय हो गया है मोधी की गारंटी अब चुनाव के वक्त कई लोग कह रहे हैं कि क्या उमीदवार जो है वो नॉट इपोर्टेंट है कि दुञ हितनal मोधी जी को जाघा क्योंकि मोधी जी की गइड़ कि गारंटी है तो वह थो इलेक्शन के दौरान ये सब इम्पोर्टेंट होता है पह्ली बात है उमेदवार ही नहीं में हर मतदाता इंपोर्टेंट होता है शुनाव में बूथ लेओल का कारकर्ता भी बनना इतना बड़ा चुनाव हो ही नहीं सकता है तो बहुत महत्पभा होता है जहां तक गारंटी का सवाग है आज हमारे हाँ दुर्भाग्य से शब्तों के प्रती जो कमिट्मेंट होना चाहिए है वो एक प्रकार से लग रहा है तो चलते का नामगाडी कुछ भी बोल तो कह जिम्मेवारी नहीं अब देखा होगा इन दिनों एक नेताजी के तुनाने धेर सारे विडियो बाजाय में घुम रहे हैं और उंके एक विचार से दूसरा विचार केतना कॉंट्रीक्टरी है अब लोग एक साथ देते हो औरे यह आदमी एक तना हमे मुरग बनाता का हमाले अब लोगता है अभी मैंने एक नेता का बाशन सूरा उन्होंने कहा एक जट्टे में मैं घरीबी हटादूँगा अब जिनको पांच-पांच-छेशे दश्क देश का राज करने को मिला मुझे बाच कहेंगे कि मैं एक जट्के में घरीबी हटा दूंगा तो देश सोता है क्या बोल रही तो मुझे लगता है पॉलिटिकल डिडर्शिप की क्वेस्टेनिबल होती जा रही है ऐसे मैं प्राण जायरू वचन न जाय यह महान परंपरा से हम निकले हुझे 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 मैं मानता हूं नेताओं ने ओनर्शिप मेनी चलिए अदो जीम्मबारी लेनी चाहिए कि मैं जो बोल रहा हूं मतल offset मेरी ज़िम्मबारी है यह कोई करेंगा ऐसा करेसल तुशए पासरा जान। जिए और उसमेंसे मैंने बल दिया करिवाट्यृ मैं कमिट्मेंट भी करता हूं और उसका मैं ओनर्शिप ले रहा हूँ और जब ओनर्शिप लेते हैं तो देश को बरोसा होता है आज आप देखिए कि हम जो बात कहते हैं उस पर लोगों का बरोसा है तीन सो सत्तर हटाओंगा भले हमें पार्टी का जन्म हुआ तब से हम कह रहे दिया है लेकिन हम उस पर पक्के मन से लगे हुए थे जब मेरा मोका आया मैंने पूरी हिंबत दिखाई तीन सो सत्तर गई और आज जे कहिमु कश्मीर का भागे बदल जया तीन तलाग कितने ही चीजों से गुजरा पुलिटिकल लीडर सिब डर गई लोगों को रहा भी इनके पर क्या फरोसा करें यह तो एक बार एक बोलते है दुसरे लोगों का फरोसा तब बनता है कहें को यार यह खुद ख़ए रहेंगे और जाना भी है तो जिम्मेवरी लेक करके जाएंगे कि यह था मैं सोचा था नहीं कर पा रहा हूं मैं जा रहा हूं बापिस लेकिन भरोसा बहुत बड़ी तापक होती है और भारत जैसे देश में यह भरोसा को मैं अपनी जिम्मेवरी मानता और इसलिए मैं बार बार गारंटी यह कहता हूं देश यह कहता है और जो मैं खुद भी फिल करता हूं, कि ये मा भारती का बेटा है, कि मा भारती का संतान है, उससे जादा ना लोग मुझे मेरे लिए सोते हैं, नहीं मेरे लिए बोलते हैं, भारत मा का संतान है, मा के सिवा कर रहा है, तो इतना ही बोहता है. मैं राम मंदिर प्रान प्रतिष्ठा की बात करती हूँ, इसको एक राजनेतिक रंग नहीं चड़ना चाहिए था, लेकिन हो गया है, और जब इलेक्शन आ गए हैं, तो फिर चाहे ओपोजिशन हो या बीजेपी हो, एक दूसरे पर आरोप लगाते हैं, तुम पापी, तुम पापी कैती है कि इसका राजनीती करंट बीजेपी ने किया, इसलिए वो पापी है, बीजेपी कहती है कि नियोता देने के बाजूद आप प्रान प्रतिष्टा में आये नहीं, इसलिए आप बापी हैं, तो इसे आप कैसे देखते हैं? और इसको आज की घटना हो समध है, जब हमारा जन्म भी नहीं हुआ था, हमारी पार्टी पैदा भी नहीं हुए थी, उस समय अदालत में इस मामला निप्टाए जा सकता था, समध्षा के समधान हो सकता था, भारत विभाजन हुआ, तो विभाजन के समध ये ताह कर सकता है, जब हमारी तरव इतनी चीजे ऐसा कर लो, वो नहीं किया गया, क्यों? कि एक ऐसा हथियार हाथ में है, जो हथियार वोट बैंक, पोलिटिस्क के लिए मजबूती का एक दाव है, इसको पकड़ के रखा गया, और बार बार उसको भढ़काया गया, अब जब ये अदालत के अदालत में अभी जजमेंट ना आए, वहां तक पोशिश की गई, जाइक पकरियासा होना चाहिए, तो हमारा साविधाना में कहता है, और सारकार के तो जब बारी है, तो उसमें भी अड़ंगे डालना, ये क्यों? क्योंकि उनके लिए ये ये राजनेती हर्थियार था, ऐ आप देखिये राम मंदिर का ऐसा लोग है, राम मंदिर राम मंदिर कर रहा है, तो में मार देगे, अच्छा के रिक वोट बैंक बनाने का तरीका था, अब हुआ गया राम मंदिर बन गया, उनके हाथ से उनके हाथ से बढ़ ही चला गया, अब किसी को ड़ना नहीं पा रह ह अब कर देखिये राम मंदिर राम मंदिर राजाएगा, आ गया, कुछ नहीं हुआ, आग नहीं लगी कोई, दूसरा इंकी प्रकृति है, आप सोमनाथ मंदिर से लेकर के अब तक की गटना है, देखिये, वे भारत की मुलभूत आस्थाई, भारत का मुलभूत यो प्रिंड है, उसके प्रती नेगेटिविटी लेकर के ही देश में वे अपनी बात है, आप सोमनाथ मंदिर को क्या प्रग्रम साथाएगा, साधार प्रटेल से, डॉक्टर राजेंजर भाभू को जाना था, वहां तो ना जंग संग थाना आरेश थाना आरेश थाना ना कोई और आप इसको ठुक्रा दे, सच्पुच में तो आपको घर्म होना चाहिए, कि ये रामंदीर निर्मान करने वाले जो भी लोग हैं जिनों ने संगर्श्मी किया है, वे आपके सारे पाप भूल करके, सारे आपकी गुना भूल करके, घर में आकर तो आपको ने टुक्रा दे, तब लगता है कि आपके लिए वोट बैंक एक बहुत बड़ी आपकी मजबूरी है, और उस वोट बैंके चलते इस प्रकार की चीज़े होती रहते हैं, और ये किसी को नीचा दिखाना, किसे का अपमान करना, ये अपना अधिकार मानते हैं, और तो मैं कभी क अधिकार मानते हैं, यानि हर चीज कि मैं तमिल लाव जाओ, दूँगी पहनू, तुर को लगता है, देखो, ये ये कर रहा है, वो कर रहा है, मैं हरान हुजी, इत्नीन दफरत लोकतंतर में नहीं होती है, नहीं होनी चाहिए, तेकि हमारे लिए, मैं मानता हूँ ये न प्रभू राम का संबन कोई मेरे कारकार मान नहीं हाया जी हजारो साल से और दुनिया के अनिक देशों में है, जब ये राम मंदिर का निमंतरन देने के लिए, तुर के लिए मुझे आए, उन्हों ने फुक्रा दिया है, मैं सोचने लगा इतना बड़ा मुझे दाई को दि कि मेरी स्पिरुचल लाइप से जुड़े हुए कुछ लोको मैंने पूछा कि मैं इसको एक प्रधान मंतर के रूप में इस कारकम को नहीं लेता हूं, एक राम भक्त के रूप में करना चाहता हूं, मुझे क्या करे उसमें से मुझे सुझाव आया, सुझाव तो बहुत, ल अरगल के पानी पर नहीं पर नहीं पर नहीं करना चाहता था. और ताई किया में नहीं लेए रभुराम जहां जहाँ गये थे, उसमें जहां भी मैं जहां सब्हता हूं, जहाने का परयास का हुगा, और वहां में अपना। ज़ मैं श्रंगम मंदिर में डाया, नुषण भा आमायन के रचना हुई तो पहला पाठ इसी जगह दोगा और मैं देखा तब क्या आख्मा आशू थे यह जो मैंने अनुभूती किये हैं साउथ में खास करके हैं यहां बैटे हुए लोगों का अंदाज नहीं आएगाजी कि क्या भक्ति हैं क्या अस्था है और कितनी पवित् मेरा कारकम नहीं था मेरा काम की ऐसा व्यक्तिक था लेकिन जो जन सामार था एक प्रकार से मुझे उनके भाव में अनुभू कर रहा था तो मेरे लिए शायद मेरी स्पिरिचल जर्नी की एक बहुत बड़ा महत्पून एक गटना में देखता हूं और रामंदी प्रान्त प् वो एक स्पिरिचुल मुपमें था के लिए? मैं मामता मुझे दिखता था पांट सो साल का संगर मुझे दिखता था एक सो चालिस करोड लूपर की संद्धारा हूं सपने और देश के गरीब गरीब लोगों है भाई भाई देकर के मंदिर बड़ा है जी यह मंदीर तीन ची के लिए बलीदान दूसरा लंबी न्याइक प्रक्रिया इतने सालों के न्याइक प्रक्रिया और न्याइक प्रक्रिया के हर तराजू से तूल करके निकला हुआ कसूर की हुआ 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 तूसरा टेकनलोजी का उप्योग एसाई के द्वारा उसकी खुदाई सबू जुट बढ़ा एक बढ़ा और चोथा हिंदुस्तान के कोटी कोटी लोगों ने एक एक दो दो पाच पाध रुपया जो भी दे सकते हैं दे कर गर के एं मंधिर बनाया है यह मंदिर सरकारी खाजाने से नहीं बनाया है यह अधर यह ऐसे पहलू है की जो भारत के स्वाभिमान भारत के सामर्थ को भारत के सप्नों को भारत के संकल्प को और भारत के आने वाले पीली को बहुत बड़ी परेणा देनेवाले हैं हम दक्षिन भारत की बाध करते हम στοharm तो बीजेपी को डबल डिजिट फिगर आएंगे तो क्या ये उनका ओवर कॉन्फिडेंस है कि आप भी तमिलनाडू इतनी भारी जा चुके हैं पहली बात है कि तमिलनाडू जनसंग के जमाने से और भारती जरता बार्टी मैं कहता हूं पाँच पाँच पीडी हमारी इस विचार के लिए भाँ खब चुकी हैं तो एक निरंतर काम चला है जब कॉंग्रेस से लोग निराश हुए तो पादेशिक पक्षों की तरफ गए हैं और लंबे अर्शे तक पादेशिक पक्षों का जो कुछ भी काम काज देखा है अब लोग निराश हो गए निराशा के इस माहूल में उन्होंने दिल्ली में भाजपा की सरकार का मोरेल देखा हिंदूस्तान में अन्य राज्यों में भाजपा की सरकार का मोरेल देखा हैं देज भर में जो तमिल बंधू रहते हैं उन्हों कर रह रहे हैं। अब जर से मैंने निए तमिल काषी संगम किया। तो तमिलनादू में दीएम के पार्टि वाले लोग यह तो पानिपूरी वाले करके मैजा कुड़ ए थे लिए लिगन जब तमिलनादू के लोग काषी संगम कारत्यमड कारत्यम झाये और काषी वरुपरण कि अगलेटे जो सुनाता ऐसा नहीं है, तो बहुत डेवलोप दिखता है, बड़ी प्रगदी हो रही है, इत्यों नेटवर्क दिखता है, तो सोचने का तरीका बदले लगा, और उसके कारण, देम्क के परती जवर्दस गुस्सा पैदा हुआ है, मैं कल्पना नहीं करता और गुस्सा पैदा डायवर्ट हो रहा है बीजेवी की तरफ, पोजिटिव बेब हैं, और अन्नामला ये बहुत अच्छे हार्टुकलेट है, यंग है, बहुत ही अपनी IPS केडर में है, बहुत बड़ी प्रतिष्थित नहोकरी छोड़कर के आये हैं, दूसरा लोग सोचते कि अधने बड़ा अन्हार केरिये छोड़के आया अदमी, तो DMK ए ऐड, DMK ए चला जाता है, उसकी तो जिनकी बन जाते हैं, तो वह बानना नही नही गया, वो बीजेम आयाँ, तो लोग आप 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 यार, ये बीजेमी में गया हैं मतलब कुछ मेटल है, कुछ अच्छ इरादे वाला इंसान लगता है, तो स्वाभाई गुरुप से उसके आकरशन का केदर बना है, और मेरी पार्टी की विसेष्ता है, हम हर स्टर के, हर छोट मंडे कार करता है, जिसमें क्षमता है, उनको उसर देते हैं, हमारा कोई परिवारबादी को पार्टी है नहीं, परिव स्टर के ने कहा है कि उन्होंने काफी बयान दिये हैं सनातन के खिलाफ, और वो तो काफी अर्से से करते आये हैं, काफी दशकों से उनका आंटी सनातन पोजिशन रहा है, लेकिन अब जो है वो लोग थोड़ा बहुत आकरोश दिखने को मिल रहा है, तो आप क्या समझते है कि लोग बीजेपी की तरफ मुड़ रहे हैं या फिर सनातन के खिलाफ जो उनके स्टेटमेंट से वो बाकी राजयों में भी ये थैल रहा है अब, मैं इस सवाल को जड़ा अलग तरीके से जचता है, सवाल में कॉंग्रेस को पोच्छना चाहिए, जो कॉंग्रेस इसके था किसी जमाने माहतमा गांदी का नाम जोड़ा हुआ था जो कॉंग्रेस जहां इंद्रा गांदीजी इस गले में माला खुलयाम पहन करके घुम्ती ती. Roodraaksh Mala जो। Roodraaksh Mala पहन करके घुम्ती ती, इंद्रा जी. सवाल कॉंग्रेस को पूछना चाहिए कि तुम्हारी क्या मजबुरी है कि ये सनातन के खिलाब इतना जहर उगलने वाले लोगों के साथ तुम क्यों बैठे हो भई क्या तुम्हारी राजलीती अधुरी रह जाएगी क्या कि ये कौन सी कॉंग्रेस की सोच विकृूती आ रही है कॉंग्रेस में इस जिन्ता का विशय है तो जन्म शायद इस नफरत में पैदा हुआ होगा और दिरे दिरे वो नफरत का खेल भी उनका लोग स्विकार करने नहीं लगे हैं और इतले वो नहीं नहीं तोर तरीके अपना दो रहादिया है क्या? जब समिधान सभा में जो लोग बैठे थे जादा तर गांधियन लोग है, जादा तर कॉंग्रेस की विचादारा से जोड़ हुई लोग थे और पहला समिधान बना उसके हर पेच पर जो पेंटिंग है वो सानातन की ही परंपरा से जोड़ हुई है तो आपका समिधान बना उस समिधान में सनातन का गवरोग हिस्सा था और आज सनातन को इतनी बैंकर गालिया देने की हिम्बत हो और आप उनके साथ चुनाओ की राजरीती करें उनके साथ मंच साजा करें मजूबरी कॉंगरी की ये देश के लिए चिंता का इश है और जो तमि बाहरत बाहरत दो अलग इक आई है उत्तर अलग इकाई है दक्षिन भारत और उत्तर भारत और विजयिच भारत में इनकर सकती रौट गांधी ने ने तो संसद में भी कहा था कि आप अगर पूरुस से देखे बंगाल से देखें, और इसा अंदरप्रदेश, तेलंगाना, तमिर नाडू के अरल तक जाएं, पूरे एरिया में बीजेपी सेंध नहीं कर पाएगी, दो अलग इकाई है क्या दक्षिन भारत और उत्तरभारत? पहली बात है, भारत बहुरतना वसुंद्रा है, भारत भिविदताओं से भरा हुआ देश है, यहां रेगिस्तान भी है, यहां समुदरी तड भी है, यहां हिमालय भी है, और हैं स्वैदरी भी है, यहां गंगा के पड़ भी है, और कावेरी के पड़ भी है, तो भारत को टु अगर यही भाव होता, अगर आप हिंदुस्तान में देखें, परभू राम के नाम से जुड़े हुए गाउं कितने सबसे ज़्यादा कहा है, तो तमिल नडुम है, इतने सारे गाउं के नाम है, कि उसमें राम तो होगा ही होगा, अब इसको आप कैसे अलग कह सकते हैं, कि इस अगराती जेसा होगा, तो कैस्वित का वेक्ति नहीं होगा, तो भीविटिता ही हमारी शक्ति हैं, हमने भीविटिता को छलिप्रेट करना चाहिए, हमें गुल्दवस्ता ऐसा है भारत का जिब हरेता पना फूल दिखाएगे यह वाँ होना चाहिए, तो कॉंग्रिस कहती है कि BJP और खासकर मोदी जी इस भीविटिता को अप्रीशेट नहीं करते हैं, एक रंग में ढालना चाहते हैं, और अगर 400 सीट जो आप कह रहे हैं, अगर वो आजाता है, तो सम्धिदान रध हो जाएगा, एक ही भाशा, एक ही रहन सहन, एक ही तरीका होगा और वो है जो मोद करता हो, कि साधार पर उस भीटिव को आप ऐसे आरूप लगा रहे हैं, मेरा तो मत है, और मैं जब कपड़ अलग अलग राजी के पहनता हूं तो उनको परिशानी हो रही है, मुशिवत उनकी है, कि वो एक ठांचे में देश को डालना चाहते है, हम तो बिविदिता की पू करना हूं कि मातरू भासा में की अलिविग थै कि मातरू भासा में क्यों नीивать बन साथ है, ज हम मेरा बाद करता हूं मैं मातरू भासा को चलेपर, मैं लिविप्रेट कर रहा हूं इसका माहतमह भड़ रहा हूं। वढेरा हु हुझ ये अभी तो गेमिंग वाले सब बच्चो करेंगे, अपनी मात्रू भासा में सिगनेचर करो, इतना तो गर्व करो, अब मैं तो विविदता को लाने की कोशिश कर रहा हूँ, अब उनको आरोप लगाने हैं, क्या करेंगे? कुछ मुख्यमंत्री हैं, वो कहते हैं कि उन्हें सेंटर से सहयोग नहीं मिलता, दक्षिन के भी कुछ मुख्यमंत्री हैं, आप भी मुख्यमंत्री रह चुके हैं, अब प्रधान मंत्री हैं पिछले 10 साल में, क्या कौपरेटिव फेडरिरिजम को लेकर आपके विचार बदल जब आप मुख्य मंत्री थे और जब अभी आप प्रिधान मंत्री हैं दरसल और क्या उन्हें नहीं मिलता सही होग दुरुफा के हुआ है कि जो रिजिनल एक्सपिरेशन होते हैं उसको सबसे ज़्यादा तबज्जु देनी चाहिए कि मेरी पार्टी की फिलोसॉफी है जो है उसको नकार करके विक्सीद भारत का सफना पूराने कर सकते हैं दूसरा मैं गुजरात में लंबे समय तक मुख्य मंत्री रहके आया हूँ और मेरा सहुबा गया है कि देशमा मैं पहला प्रदानमंतिया साहूं कि जिसके पास राज्य के मुख्य मंत्री का इसना बड़ा अनुभव रहा है तो एक मुख्य मंत्री के नातेश चेंदर से क्या पिक्षाय होती है केंदर से क्या तकलीव होती है उसको मैंने भली भाती जीला है समझा भी है और इसलिए मैं कता ही नहीं चाहूंगा कि मेरे जेश का कोई राज्य उसका उमां उत्सा हो विकास का उस पर कोई रुकावट अगर रुकावट हटा सकता हूं और उसके मैं उनकी मदद कर सकता हूं और उसके मैं उनकी मदद कर सकता हूं वो भी मैं करने के लिए कोई कि मुझे देश बनाना है दूसरा में जे गुजरात था तब भी मेरा मंत्र था यहां सरकाब उपी ए की तब भी मेरा मंत्र था भार और हमने आपने अप्रीशनल डिष्टिक की कल्पना की हर राज्य में हमने का है रागजी में आप्यखे के बरामीटर यह रावर हा है रागव सब्सकार हानीוły यह जाला बनाई इसकी मजद की सभी राज्याज हमारे एस्पिरेशनल डिस्टिंग में और एस्पिरेशनल डिस्टिंग में मिलकर के हम काम कर रहे हैं और बहुत अच्छे परणाम नजना रहे हैं अब आप कोरोना देखिए मैंने इतनी वहार चीफ निस्टर से मिटिंग की साथ 20-25 बार और हर चीज में सम मिलकर के नेड़ने करते हैं तो हम सांथ मिलकर के चले तो हम कोरोना के जंग को जीतने में सभर हुए और मैं पॉब्लिकली कहता हूँ कि कोरोना के लडाई में भारत के सभरता का का मैं सभी राज्योका भी उतना ही योगदान है मैं रकनाइज करता हूँ, और इसलिए, और इसलिए मैंने हमेशा कहा है, कोई देश को आगे ले जाना है, तो मैं कॉम्पिटिटिव कॉम्परिटिव फेडरलिजम चाहिए, हमारे हाँ स्पर्धा होनी चाहिए, तंदुर स्पर्धा होनी चाहिए, विकास की, तब जा करके, अब तेखे हिए जी20 सबक्षाओते हैं, यज्यून सकता है। अियूश्तान के हर राज में जी20 समीथ किया cách ह जी20 को सब जादा नुशर मिले लोगों को यह देखने का व्या मिले राज अपना एक्षपोजर के लिए ग्लॉबल प्लेटफोर्म बिल जायों क्यों? क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरा देश का हर कौना मेरे लिए देश ही है. मोदी जी, दो सवाल जी ट्वेंटी को लेकर मैं पूछना चाहती थी आपसे. एक तो वो जो क्लासिक शॉट था ना, वो प्रेजडेंट बाइडन और प्रिंस सल्मान जो हैंडशेक वाला जो शॉट उसके बारे में एक, दूसरा वेस्टर मीडिया में बहुत से आर्टिकल आते थे उस वक कोई कंसेंस होगा नहीं, डेकलरेशन होगा नहीं, पर हो गया ड दोनों चीज़ों की बैक स्टोरी बताईए, एक तो आपने वो हैंडशेक कैसे करवाया और दूसरा डेकलरेशन कैसे हुआ? एक ग्लोबल गुड जब उसके लिए काम करते हैं, और अपने नीजी कोई इफ्स और बट्स नहीं होते हैं, तो आप दुनिया को ओन बोड ले सकते हैं, और मेरी कोशिश ये थी, कि मुझे बताईए भे, आखिर कर जी एट और जी ट्वेंटी पैदा कैसा हुआ? जीन मुद्धों को लेकर के पैदा हुआ तो उस मुद्धों से हटना नहीं है, और उसमें सब मेरे से कन्विंस हुए है, सब दो कन्विंस हुए है, कुछ लोगों से मुझे व्यक्तिकर बात इतने की जरूरती मैंने भो भी किया, कुछ शदों की किसी की आगरे रहते थे थ इंदाने का प्रयास किया, दूसरा मेरा इरादा था कि मैं लास्ट डे लास्ट सेशन में नहीं करूगा, मैं इसको इतना जल्दी करूंगा कि लोग सर्प्राइज कर जाएंगे, और इसे मैंने दूसरी दीन पहले ही सत्र में डेकलेरेशन बाला काम पोड़ा कर दिया, तो जो नेगेटिव अनुमानों के आदार पर साराथ G20 गसिटी की कोशिश होती थी, मैं इसको किसी भी हरत मैं चौका देना चाहता था, तो तो ताट बाद मैं स्ट्रेटी और उस्ट्रेजी सफ़न भी और मुझे खुशी है, जहां तक दुनिया के उन उन देशों को क्यों ल अणिवाओन तो नेगेटिव अवलिबल नहीं कोई हिस्तिय अवलिबल नहीं एड़ को शुल कुट चल पड़ा और यहां एववलुब दूदी ज़ए थी, हम लोगों ने कि जो आमेशी की तरीश में गए हैं यह बहुत बड़ा गए गेम चंजर बने बाला है, और आने व और उसमें मैं सब को भी स्वाफ हुआ कि भाई हाँ यह तरीका है उसमें गर्भ कंट्रीज का भी पॉजिटिव और प्रोएक्टिव रोल था भारत में अच्छी भूमी का निभाने का भारत को आउसर मिला वेस्ट यूरोप हमारे साथ थे और सब को लगा कि एक कॉंक्रीट पॉजिटिव आउट निकलेगा तो हम उसको लेकर के मिलते थे तो उसमें स्वाबायूद था कि साओधी किंग और प्रेजिएंट बाइडन और दोनों के साथ मेरी अच्छी मित्रता है तो मैं किसे का भी हाथ भी पकेट सकता हूं किसे के बाद भाद करा तो परस्नालिटी उसके लिए बहुत पर लोग कहते हैं कि it is because of your personal intervention आपको समान भी दिया गया था वहाँ पर तो चाहे East Asia हो या West Asia हो इसमें परस्नालिटी पॉलिटिक्स कहां तक important है कि आप उनके जो राश्ट्रपती है या प्रधान मंत्री है उनके साथ आपका वाइबिंग होता है आप उनके साथ बातचीत करते हैं और फोर फिल्टर डाउन होता है फिर कहां तक इसमें परस्नालिटी पॉलिटिक्स भी है मैं समत्ता हूँ कि इसके अलग-अलग भी हो सकते है और सब सही हो सकते है एक मत्स्टॉंग है कि परस्नालिटी कल्ट या परस्नल रिलेशन यह बहुत ज्यादा इन चीज़ों मैंने हिडारे तक मत्स्टॉंग मत्स्टॉंग मुशे लगता है कि हमारी डिप्रोमेंसी अगर मत्स्क परस्षी रहेगी तो हम पर्फर्फम यह कर भाइगे अगर डिप्लोमसी की ताकद भी इंफर्मल में भी है प्रोटो कॉल में यह था नहीं है पोटो कॉल में ज्यादा पोजिशनी होता है पहले कौन आएगा पहले कौन हाथ मिलाएगा वगेरे बुसी में सुमाई तो मैंने सुरू से देखा कि भई जयते मेरी शपत हुआ था बड़ा इंटर्स्टिंग है मैंने ताहि किया कि मैं सार्ग देशो को 2014 की शपत है 2004 की शपत है सार्ग देशो को बना देखा मैं मन में विशाराया सो आरो की था अर उसके पीछे काना ने था की मेरा चुनाथ प्रचार में मुझ पर आरो को गही ही था तो मुझे लगा इनको एकी एक्षन से मुझे जवाब देजराना चाहिए बोल ला इजव प्रहुत है पहले दिन से तो मैंने शपद सभारो में साखदेश को बुलाया उसके पले मैंने बैक चैनल सब से सहमते ले ले ली थी ऐसा तो नहीं हो सकता कि जे कोई और सब लुग आये मेरा शपद हुआ है फोरें मिष्ट अभी तो हमारा बना भी नहीं था और मैंन सारी चीजों से बिलकुल नया था बिलकुल अनभिग्य था लेकिन बाइलेटरल सब के साथ होना था जब हम लोग है लोग है तो मुझे सम्झाया सब प्रोटोकल वालों सब ऐसा होगा वाएंग अब बाहर जाता हूं उनको लेने तीज तो सारी सिस्ट्म हिल गई थी अपने प्रदान मतली गेट पर जाएंगे सारी मेरे अमिये की प्रोटोकल की जो दुनिया थे ना उसके लिए वो पहला ही दिन बड़ा घजब पता और मेरे लिए वो एक एक एक्षन सारे मेरे दरवा प्रोटोकल में बंदने के बजाए पर्फॉर्मस पर फोकस करके डिप्लोमसी के लिवल को सिफ करने का प्रहाश किया और उसमें मिचे सफलता मिली है प्रेजडेंट ओबामा, प्रेजडेंट बाइडन, प्रेजडेंट ट्रम्प इन तीनों के साथ आपने काम किया हुआ है और इंडिया-U.S. रिलेशन एक अपवर ट्राजेक्ट्री पे हैं लेकिन बहुत से मुल्क हैं जो भारत की अपवर ट्राजेक्ट्री से परेशान हो अपने अपने नेबर हुड को अपने सक्सेस स्टोरी का हिस्सा नहीं बना सकते हैं? अच्छा सवाल आपने पूशा हमारी डेवन से पॉलिसी है एक नेबर फॉस्ट दूसरा एक इस्थ तो जो हमारे इस्टरन पार्ट की जो हमारे आश्यान कंट्री के देश है इसमें आप्वर पॉलिसी ली आये यहान नेबर हुड फॉस्ट तो यह हमारा डेवन से हमारे देश की भी पॉलिसी है और हमारी भी पॉलिसी है पहले लू कैस था मैंने आकर के इसको एक्ट इस कहा लेकिन इसमें दूसरा आज दुनिया की से को मिल दूर भी कोई देश है उनको लगता है कि भारत की प्रगते में हमारा कोई बेरिफिट है तो पडोसी को नहीं कोई पडोसी सबसे जादा खूश है क्योंकि भारत उनके सबसे अब जैसे कोई परोसी जैसा नहीं है कि जिस्त के हमने मज़नी की हो नेच्रल केलिविटी कोई ऐसा देश नहीं है अब जे नेपाल में भुक आपाया फस्ट रिस्पॉंडर हम थे स्री लंका में बहुत बड करते इसको कहते हैं और इसलिए मैं तो अंधुसरा नुह कर रहा हूं वो हमसे बहुत अपिक्षाएं करते हैं और पोजीटी वर्त में कहता हूं अच्छे रूप पे देखते हैं और भारत ने भी कहा है कि पिर हम हमारे सभी देशों को परोसीं को स्रक्तिशाली और अपने दोस्ती का हाथ बठाया था 2014 से ही पाकिस्तान चाइना के साथ भी ऐसे किया था लेकिन जब आप सक्सेस टोरी आपने नेबर हुट फर्स की बात करते तो पाकिस्तान चाइना मॉल्डीज ये भी आते हैं और यहां पर कटाक्ष है अगर आप बात करें तो इसके जी विदेशी मीडिया जो है वो हमेशा कहती है कि मोदी इस बारे में कोई दोर आए नहीं है लेकिन ये भी कहती है कि a strong Modi means democracy starts sliding मतलब लोगतंत्र के लिए खत्रा है अगर मोदी जी और strong हो जाएंगे लेकिन भारत में कुछ और ही है वही रेटिंग वही एजन्सी कहते हैं कि लोग जो है वो खुश है कि मोदी जी अगर strong हो जाएं तो उन्हीं के रेटिंग ये कहते हैं आप इस बाने में क्या कहेंगे पहरी बात है कि उनकी terminology क्या है और उनके इस conclusion पर आने का आधार क्या है ये अपने आप में research का भीशह है लेकिन मैं ये समझ नहीं पाता हूँ कि जिस देश में छे लाख पंचायत हैं चुने हुए लोगों से चलती हो दुनिया में कोई दोई सैसा है जहां छे लाख पंचायत हैं और नियमित रुप से चुनाव जहां होते हैं इतने राज्य अनेक पार्टियों की सरकार हैं महारे देश में सायद ही कोई ऐसी पुलिटिकल पार्टी होगी जो कहीं सत्ता में लाख हो तो ये सब होने के बावजीत पर ये कहना कि सर्वसत्त अदीश के बन रहा है तो ये तो मुझे लगता है उनको जानकारियों का भाव है दूसरा अगर मोदी सर्वसत्त अदीश के रूप में रहता हूं तो जी ट्वेंटी में मेरे अगल बगल में ही करता है मैने तो राज्यों के पार्टिक करेक्टर है ये मारा मोदी जी मैं मदर अब डेमोक्रसी इसकी दुनिया में गुंजब कर रहा हूं तो उनको क्वेस चल रहा था तो भारत के जो वहां पर चात्र थे उन्हें सुरक्षत रूप से वापस भारत लाया गया ये एक एक दिल्धे लाने वाला किस्ता था इसमें आपने होस्टिलिटी रोकने के लिए परसनल हजतक्षिप किया था परसनल इंटर्वेंशन किया था ये सुनने में है तो इसके बारे में कुछ बताएंगे देखिए युक्रेन की चर्चा जड़ा ज्यादा हुए एक लाप लेकि मैं चवजा से लिग ऐसे कई घटना है अगर आपने एक सुष्वा स्वराज जी का इंटर्व हुए आप देखिए कि कैसे यमन में से हमने हिंदुस्तान के ल कैसे मदर्त रह जाएंगे तो उनका कुछ समय कुछ भी जगिए और सुष्माजी ने अपने इंटर्व में सारी चीजे कही हुए है भारत की रिक्वेस्ट पर एक प्रियर रहता था जिस प्रियर में बंबार्डिंग नहीं होता था और उस समय हम हवाई जहाज में हमारे ल एक रर्ष्या इस था सब्स्टे नहीं है डोनों राश्पति ये साथ में बहुत मित्रता पुर्ण में रहा है मैं पब्लिक लिए राशपती फुतिन को कह सकता हूं के उढे का समय नहीं है Kerryn को भी कह सकता ह के सखता हूं पब्लिक लिए कि बाथ्टीट के रास्ते पर ही जा हमाएं फसे हुए है और मुझे आपकी मद eyelashes mapped क्या बवस्ता कर सोग्ता तो कि मैनने बटाएं मैंने इतनी विवस्ता की है आप इतना मेरी मदद की जुँके और भारत के तिरंगी की ताकत इतनी थी की विदेशी वेक्तिकि भारत का तिरंगा हात मेरी रखता था एक सवाल है, electoral bonds के बारे में. राहुल गांधी जो है, वो हर भाशन में कहते हैं, और विपक्ष के निता भी कहते हैं, कि इसमें धानली हुई है. आपकी पार्टी के लोग भी कहते हैं, कि अगर गलती है, अगर इसमें कोई गुजाइश है इसके सुधार में, तो वो कर सकते हैं, क्या ये गलत फैसला था, इलेक्टोरल बॉंड्स का? पहली बनाता है कि हमारे देश में लंबे अर्शे से चर्चा चली है, कि चुनावों में काला धन के बहुत बड़ा खतरनाक खेल हो रहा है, देश के चुनावों को काले धन से मुक्ती मिले, इसके लिए कुछ करना चाहिए, ये चर्चा लंबे समय से चल रही है, चुनावों म और पैसे लोगों से लेने पड़ते हैं, सब पार्टिया लेती हैं, मैं चाहता हुता है कि हम कुछ कोशिश करें, कि इस काले धन से हमारे चुनाव को कैसे मुक्ती में ले, टांस्परेंट से कैसे आए, एक प्रामानिक पवित्र विचार में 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 था, रास्ते खोज रह कि अधिला वही पुन॓न है वे वे उसमेह एंदाने की अधिक्टया था, पालामेंट में डिपेट में संबने उसको शराभ ही था, आज जो लोग फिलर्क फिलर्क बोटी हम ने कैसे काम किया जैसे हजार और ुहजार गे नोट खतम करती है, जुनावें वही बड़े-बड में ट्राविलिंग करते हैं, क्यों? कि ये काला धन खदम हो, हमने सुप्रिम कोटे कहा था कि 20,000 रुपीर तक पुलिटिकल पार्टिया कैस ले सकती है, मैंने कानून बना कर दिया, नियम बना कर के 20,000 को डहेजर कर दिया, क्यों? क्योंकि मैंने ही चाहता था कि ये कैस वाला क कि जो पार्टी अपना सिक्रसी मैंटें करना चाहती है, होता था क्या? जैसे हम पहले बीजेपी में चेक से पैसा लेंगे ये टाइकिया, तो सब व्यापारी लोग हमें आकर के कहा हैं साब हम चेक से दे ही नहीं सकते, हम क्यों नहीं दे सकते? बोले हम चेक से देंगे तो ह वहें जहते हां मैं उप फिर नफंद के अन्रुटन वहां जैमारे के शुनाओं में उल्य हैं जहते हैं यह वाई दिक्ट अधिध अमक को बड़ दिक्कत आई थी रहे हैं नहीं हैं और अजिए लगा और हम नियम लगाए बैटे थे हम चेक्ष लेंगे अिनले लेग चेक्ष तो किस व्यवस्ता में ताकत है गुट धून के निकालते हैं? कि पैसा कहा से और कहा गया? यह तो एलेक्ट्रोड बॉल की सक्से स्टोरी हैं कि येलेक्ट्रोरल बॉन्थ थे तो आपको ट्रेल मिल रहा है मनी का कि किस कंपने ने दिया, कैसे दिया, कहा दिया अब उसमें अच मैं यह कमी नहीं कहता हूं कि निर्णे में कोई कमी नहीं होती है। निर्णे को चर्टा कर स्विक्ते हैं, सुधारते हैं। इसमें भी सुधार के लिए बहुत संभागा है। लेकिन आज हम पूरी तरह काले धनकिव तरफ देश को दखेल दिया है। और इसलिए मैं कहता हूं, सब लोग परस्ताएंगे। जब बात में सब्सक्राइब से सोचेंगे, सब लोग परस्ताएंगे। अब देखिए, इलेक्टरल बॉंड का भी विश्रस्ताजी है। जूट चल रहा है। कुल देश में 3,000 कम्पनियों ने इलेक्टरल बॉंड दी है। उसमें 3,000 में 26 कम्पनियां ऐसी हैं, जिन पर कारिवाई दी है। ये कहते हैं ने, EDVD डिकनाफना। 3,000 डोनर हैं उसमें सिर्फ 26 और उनमें से 16 कम्पनिय ऐसी थी। चापा जब लगा उस समय बॉंड खरीदा। कोई जोड सकता है इसको। अगर बॉंड खरीदा लोगें जोड रहे हैं। उसकी विशरता ही है कि ये जो 16 कम्पनियों ने बॉंड खरीदा। उस परते 37 पैसा एमाउंट बीजेपी को डोनेशन में बिली। 37 परसंट बीजेपी के विरोधी पार्टियों को मिली। अगर पूरे जोड़े जायें तो मैं ये 16 कम्पनियों जिसको एडी, CBI, कोई नो कोई समय एक्शन भी हुआ और बॉंड भी निकला। 37 परसंट एमाउंट बीजेपी निकला। 63 परसंट को क्या एडी रेड करें और उपोजिशन को डोनेशन देने का कारकमबर करें। क्या बीजेपी कैसा करेगी। इसका मतलब की 63 परसंट पैसा विपक्ष के पास जाये। और आप आरो फंपल लगाएं। लेकिन उनको गोल मोल बोलना है और भाग जाना है। हम ट्रांसपेरेंसी की बात करते हैं तो विपक्ष कहता है कि ED, CBI, IT सारे के सारे इदारे जो हैं इलेक्शन कमिशन को भी जोडते हैं वो कि सारे इदारों पर BJP हावी है और लेवल प्लेइंग फिल्ड है ही नहीं। मतलब अलरेडी मेकिन दग्राउंड की इलेक्शन जो है वो फैर नहीं हो सकता। इसमें एक भी कानून मेरी सरकाने ने बढ़ाया। जाए डी हो, CBI हो, जाए इलेक्शन कमिशन उपर से हमने तो इलेक्शन कमिशन में सुधार किये थे। ऐज इलेक्शन कमिशन बनता है तो opposition भी उसमें होता है। पहले तो प्रजान मंत्रिये खाइल पर साइन करके इलेक्शन कमिशन बना दिदा थे। और जो उनके परिवार के साथ निकट जूडे थे, यह वहां से निकलने के बाद, राजसपा के मेंबर बने उनकी सरकार के मिनिस्टर बने, ऐसे बिल्म के थी कोंग्रेस के बाद में के चंडिडेश बने, और इसलिए हम उस लेवल प्ले नहीं कर सकते हैं, तो हमारा लेवल प्लेफिट हो यह नहीं सकते हम ऐसे बनी नहीं सकते हम अच्छे लास्ते पर जाना नहीं चाहते हैं उस रास्ते पर जाना नहीं चाहते हैं दूसरी बात है अखिर E.D.C.B.I. कैसे बहुत है आप देखेंगे या इलेशन कमिशने अपने कहावत है नाच न जाने अंगन टेड़ा अर इसलिए कभी EVM का बहाना निकादेंगे कभी बूलत है पराजय के लिए वो कुछ रिजिनिंग अभी से सैट करने में लगेगा ताकि पराजय उनके खाते में नचड़ जाए वो केरे आप या तो आपकी पार्टी में आगे तो सारे पाप धुल गए कितने अपोजिशन लेडर जेल में हैं कोई मुझे बतागे और क्या यही उपोजिशन लीडर उनके सरकार सालाते है यही जेल कर डर है दर तो पाप का होता है इस इमांदार को क्या डर होता है मेरे हाभी त अपनों ने मेरे हो मिनिस्टर सबको सबको जैन में डाल दिया था दूसरा एडी की बात करते है अब गुजराव के बारे में कह रहे हैं जब आप मुख्यमंधरी था अच्छा जो एडी की बात करते हैं एडी ने जितने केसिस किया है उसमें से सिरफ देश को समझना सिरफ तीन परसंट ही पुलिटिकल लोग इनवोल है जिन पर एक केस में 97 परसंट जिन का राजनीते से कोई लेना देना नहीं ऐसे लोगों है को हुआ है जो कोई ड्रग मापिया है कुछ अप्सर है जो करप्शन करते हैं कुछ अप्सर है जो बे नामी संपती बना के बैठ गए ह 17% केस उन पर हुए हैं, जयों में वो लोग गए हैं, अचाब मजा देखिए एक स्वत्रम्त संसा को काम कर देना चाहिए, नहीं करने जहना चेहिए, बनाई क्यों है, दो हजार चावदा से पहले, ये संपती एटेज करने का एडिकार है, दो हजार चावदा से पहले उन्हों मेरे कालनखन में गलत काम करने वालों की एक लाग करोड रुपीर की संपते अटेच होई है, कई देश की जनता का पैसा नहीं है, दूसरा आकडा तो आप और हैरान हो जारी, 2014 पहले, इसी इडी ने देश में से 34 लाक रुपीर, 34 लाक रुपीया कैश जब्त किया गा, के श्कूल बैंग में आजाए इतना पैसा, स्कूल बैंग में आजाए, पीछले दस साल में हमने 2,200 करोड रुपीया कैश जब्त किया है, कहां 34 लाक रुपीया एक बैंग में आ जाता है, इतना रुपिया हमने एडी ने हमारे कालखन में इसका मटलब यह है कि एडी सही काम कर जी है कैस्ट पकड़ाई में लोग पकड़े ने कैस्ट भी पकड़ाई और मेरा यह कमिटमेंट है मैं यह कंविंस हूँ कि प्रस्टाचार ने देश को तबहा करके रखा है हमें देश में से प्रस्टाचार के खिलाब डड़ाई लड़नी चाहिए पूरी ताकत से लड़नी चाहिए और यह मेरा व्यक्तिक अदूप से मेरा यह कन्विक्शन बना हुगा है एक सवाल आर्थे किशू पर है कि जब इलॉन मस्क भारत आने वाले हैं और वो जब आप से अमेरिका में मिले थे तो उन्होंने का था वो आपके प्रशंसक हैं क्या हम भारत में टेसला का स्टार लिंक यह सब देखेंगे और इससे जुड़ा एक सवाल था कि क्या जब ऐसे कंपनी भारत में आएंगे तो क्या नौकरियां बढ़ेंगी क्योंकि बहुत से लोग चाते हैं कि और थोड़ा बहे भी है कि जब यह इंटरनाशनल कंपनी भा कि इन दोनों पर पूछना चाकरे मैं एक पहली बात है एलन मस्क मोदी के प्रसम सख है वो अपनी जेकार पे हैं मुलता वो भारत के प्रसम सख है और मैं अभ्यूं को मिला ऐसा नहीं मैं दोःजा पंद्रा में उनकी फ्यक्टरी देख रहा है वो कहीं भार थे तो स्पेश पिछली अपने सारे कारकम कैंसल करके वो वापिस आये मुझे सब चीजे खुझ ने अमकी फ्यक्टरी में दिखाई और उनका वीजन क्या है वो मैं उनसे समझा मैं अभी गाया तो दुबारा भी उनसे मिला था और अभी वो भारत आने बाले भी है देखिए भारत मैं हमारा एवी मार्केट वहीकल का मार्केट कितना बड़ा बड़ा है आपको जानकर निवे हनकर हरानी होगी के कितना बडलाव आय लोग पकड़नी पाते है 2014-14 में हमारे देष में 2000 वेहिकल के 2000 थाजार विखीक थे कि दोजार तेविश चुवविश में बारा लाग इलेक्ट्रिक वेहिकल भी हैं, कहां दोजारों का बारा लाग है, इसका मतले इसने बड़ा चार्जिंग स्टेशन का नेटवर्क बना है, परियावरन को बहुत बड़ी मदद मिली हैं, यहने एक प्रकार से और उसको लेकर क कि आप एक कॉलिस्ट का रूप दिया है, हमने दुनिया को गा है कि भारत बहुत तेजी से इवी पर जा रहा है, बनुफेटिंग करना चाहते हैं वो आना चाहे आई इतना ही नहीं, हम मैं चाहता हूं हिंदुस्तान में निवेश आना चाहिए, क्योंकि भारत में वो चीजे जिस में भले पैसा किशिगा भी लगा हो, पसीना मेरे देश का लगना चाहिए, उसके अंदर सुगंद मेरे देश की मिट्टी कि आनी चाहिए, ताकि मेरे देश के नहुजवानों को रोजगार जिए और मैं उसके लिए आप देखिए गूगल उसका बड़ा काम यहां कर रहा है सेमसंग यहां पर आया एपल बहुत बड़ी मात्रा में यहां पर आया हमार यहां बड़ोगरा के अंदर एरकाप मेनिफेक्टिंग के लिए काम शुरू हुआ सेमिकंड़क्टर के लिए अभी तो ताइवान के एक लीडर का अच्छा बयान भी आया याने हम हर क्षेत्र में चाहते हैं लोग टेकलोजी ट्रांसपर करें चाहते हैं लोग पुझी निवेश करें हम चाहते हमारे देश के नव जवानों को रोजगार मिले मैं यह अब मुझे मन्जूर नहीं है मेरा देश के जहु बाहर जाए और ढर ब्रेट में तो सवाल küszna हाओंगी एक तो फर्स्टाइम वोटर पहले बार मैप homelessness करने वाले हैं उनके लिए आपका क्या संदेश है और दूसरा जो इमांदार मध्यम वर्गियव करदाता है ओनेस्ट मिदल क्लास टैक्सपेयर, मिलियन जर्देर, तो उनके लिए वो क्या उमीद कर सकते हैं मोडी 3.0 देखिये, मैं जो विक्सिद भारत की बाद करता हूँ, उसके साथ सामेंटेनियस किसका भविष्री जुड़ा हुआ है, जो आज 20 साल का है, वो 2047 में, उसकी पुरन जिन्दिगी का अलखन है इक प्रकार से, तब वो 40-45-50 का होगा, मतलब ये भारत के विक्सिद भारत मनने क कि प्रक्रियार, उसकी जिन्दिगी की प्रक्रिया दोनों साथ है, गोल्डन ऑपरचियलिटी है उसके अलख, ये सबसे ज्यादा बेनिफिसेरी आज का जो फर्स्टाम वोटर है, वो 2047 का सबसे बड़ा बेनिफिसेरी बनने वाला, ये बात मैं उसको संझा रहा हूँ, कि मैं तेरा भविष्य बना रहा हूँ, तुम मेरे साथ जोड़ जाओ, और मैं का मानता हूँ, को जोड़ेगा, दूसरा फर्स्टाम वोटर जो है, वो परंपरागत चीजों से बाहराना चाहता है, अब आप देखिए विपक्स्का गोष्णा पत्रा हूँ, पूरी तरा एक को फेल करने बाला भी जोड़ा पत्रा है, एक प्रकार से विपक्स्का गोष्णा पत्रा हूँ, देश के जो फर्स्टाम वोटर है, या पिछले जिन की उमर पचीश से कम है, उनके भविष्को रूंदने वाला उनका मैनिफेस्टों के एकानोमिक प्र्णा है, वो तो खट के पचीश साल की उमर से कम उमर वाले लोग हैं, उनके भविष्को रौंदने वाला उनका उनका उकानोमिक पुर्णा है, बर्माद हो जाएगा, मुझे उनकी जिन्गी बनानी है, मैं देश में इनोवेशन को बल देना चाहता हूँ, देखी देश में जो पैटन इन देनो रिजिस्टी हूँ हूँ, हिस्टोरी कर रेकॉर्ड है पैटन के, तो यंग जनरेशन को लगता है हाहा मारी जिन्गी बट रही है, आज डेटा मेरे देश का इकाना सस्ता है, मैं जानता हूँ मेरे देश के और्थी गुप से नुखसान हो रहा है, लेकिन सस्ता डेटा का प जन्या के देश में हम खेलने के जाते हैं, बहाँ डेटा इतना महंगा है, तो यह हम पचास बार सोते हैं, हम भारत के अंदर इतना हमारे लिए अवसर है, इतना सस्ता डेटा है ते मिंबत कर रहे हैं, एजुकेशन है, आज डेटा सस्ता होने के एकाना उन्ड को कितनी मतलूरायगे, मिडारी रिवलिशन बहुता ओना है. और जो मिडल कलास टेक्स पेयर है, उसके लिए, जो… सच मुझ मैं टैक्स पेयर का सम्मान होना चीज़िए, टैक्स पेयर का गवरःव होना चीज़िए आए धीन, रस्ते चलते हर टैक्स वाली देते रहेंगे, तो देश कैसे चलेगे, यह मैं समझ नहीं आता हूँ, किस सोच का पढ़ाद है, देखिए क्या बढ़लावाया है, मैं टैक्सपेर की बात करों, पिछले दस वर्स में, आई टी आर फाइल करने वाले की संख्या, दो गुने सेधी होगे, पहले चार करो से भी कम लोग, आई टी आर फाइल करते हैं, आज आट करोड से ज्यादा लोग आई टी आर फाइल कर रहे हैं, टैक्स कलेक्शन, तीन गुना बढ़ोतरी हुई हैं, मतलब पहले जो नेट टैक्स कलेक्शन होता था, वो ग्यारा लाग करोड पी होता था, आज नेट टैक्स विकास के कादू, चोरी लूट फार्ट में या, इसलिए वो विस्वात के कारण देने के लिए आ गया है। दूसरा, साथ लाख रुपिय तक की इंकमपट टेक्स हमने माप कर दिया है, जो पहले दो धाई लाग को एटका हुआ था, साथ लाख रुपिय कमाई तक कोई टेक्स ने दे रहा है, फिर भी मेरे यह टेक्स बट रहा है, और इसलिए मैं मानता हूँ, मैं तो हर टेक्सपेर क करता हूँ, क्योंकि जो मुझे सपने पूरे करने हैं, उसमें टेक्सपेर जो धन देता है, उसी से होने वाला है, और मैं मानता हूँ, देश की प्रगति के लिए, करदाताओं के संध्या बढ़नी चाहिए, और करदाताओं के बोच कम होना चाहिए, इस मुल्भूत फिलोस करदाता क्या कर सकता है, मैं उनको कहूँ गा, कि आप कम से कम तीन लोगों को जो टेक्स नहीं देते हैं, उनको प्रेडित करो, कि वो टेक्स देना शुरू करें, हर टेक्सपेर सिर्फ तीन लोगों को प्रेडित करें, और मैं उनको सम्झाता हूँ, जब मैं गरीब का घर थे किसे ने किसी टार्ट भडिया है उसका जो बुन्य है ने बाज़ परथ उसमें रहता है जो फुन्य उस टाक्सप्रेर को जाता है उसका पुन्य उस टा किसी गरिब को मैं जा मुपत रास्न देता हूं जो खता हूं जब खाना पका करक давわे बच्चा- बच्च उ खलाता है तब वो कोई टैक्सपेर सोचें कि हाश मैंने टैक्स दिया था वो भूका बच्चा खाना खा रहा है उसको टैक्स देने का आनन्द आएगा और इसलिए मैं टैक्सपेर का धन जन कल्यान के काम इनको को रिलेट करकर गही चलना चाहता हूं तो कि देने वाले को संतोस हो कि मेर हाली है उसका संतोस का जो पुन्य है उसका हख़दार कोई है कोई देश का टैक्स पेर है मोदी जी चुनार के दौरान आपने वक्त में काला और हम से इतनी सारी बाते के उसके लिए धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद आपको और मेरे देश वासियों से ये खस्टाइम उने वाला पचीज साल के भशिश के लिए भूट करें ये मैं उनसे आगर गरूँगा दूसरा में देश वासियों काुआ होंगा मैं सभी पोलिटिकल पाटी के वरकर्स को भी कहना चाहूंगा की गर्मी बहुत हैं धूप में सभी पार्टी के वरकर्स दौट रहें थै बह इतनी दूप क्योंन हो, आप मतदान अभश्य करें, हो सकें, तो सुबे जल्दी जल्दी मतदान कीजिए, और लोकसंत्र के उत्सव के रुप़े चुनाव को मनाएं, यही मेरी प्रास्था होगी देश्पाच्यों को. अगली चुनाव सर्दीओ में कीजेगा, और वननेशन, वनेशन वनेशन व समया ya अपने सही बıntदा उढ़गा, वनेशं वनेशन, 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 वनेशन. वनेशन वनेशन वमिटमेंट्शन हमारा कमिटमेंट है, हमने पारलामें में भुला हुआ हुआ है, हुमने कमIndущ भी भी बनाई थी, कमिटी का रिपोर्ट भी आया है, तो वन लेशन, वन इलेक्शन के सबंध में, देश में बहुत लोग पॉन बोर आये हैं, समी दालो ने, बहुत लोग निसमें, जो कमिटी को अपना सुझाव दिय हो, बहुत भी पॉजिटिव सुझाव आये हैं, और बड़े इनोवेटिव सुझाव आये हैं, और देश का बहुत बड़ा लाव होगा, अगर हम इस रिपोर्ट को लागू करवा पाते हैं, तो धन्यवाद मुझे, नमस्कार, थैंक यू.